तो चलिए हम सबसे पहले हम अपने गूगल को ओपन कर लेते हैं। और गूगल को ओपन करने के बाद हम यहाँ पे लिखेंगे Google dot com, G double O G L E Google dot com. और देखिए यहाँ ऊपर पे आ गया है, तो हम अपने गूगल डॉट कॉम को सर्च कर लेते हैं। और सर्च करने के बाद देख, देखिए दोस्तों यहाँ पे आइकॉन बना हुआ है, यहाँ पे हमें कुछ भी सर्च करना है तो यहाँ पे आ जाएगा। जैसे हमने कुछ भी सर्च कर लेते हैं, जैसे लिखते हैं ओप्पो मोबाइल, और देखिएगा यहाँ पे अपने आप लिखा जाएगा O double P O Oppo, और फिर लिख दिए M O B I L E mobile. देखिए इस तरह से आप यहाँ पे कोई भी चीज़ सर्च करेंगे तो वहाँ पे आ जाएगा। नहीं तो आप यहाँ से आप भी इस तरह से लिख सकते हैं। देखिए यहाँ से डिस्प्ले करेंगे के ए एन एच ए, आप इस तरह से जो भी आप लिखना चाहते हैं यहाँ पे लिख सकते हैं इस तरह से। तो ये देखने में भी बहुत स्मार्ट लग रहा है। आप कि, किसी के सामने अगर ऐसे ट्रिक को यूज करेंगे तो उसे भी लगेगा कि क्या ट्रिक है। तो चलिए ये ट्रिक कहाँ से होता है ये मैं आपको बताता हूँ। तो इसके लिए हम पहले होम पेज को होम पेज पे आ जाता हूँ और होम पेज पे आने के बाद हम गूगल को खोलेंगे और गूगल में जाने के बाद यहाँ पे ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे लिखेंगे Google dot com, G Google dot com. और ये देखिए ऊपर में आ गया है, तो हम इसे ओपन कर लेते हैं। और ओपन करने के बाद देखिए नीचे पे एक सेटिंग का ऑप्शन आ रहा है, तो हम इस सेटिंग को क्लिक कर लेंगे। और सेटिंग को क्लिक करने के बाद यहाँ पे सबसे ऊपर में आ रहा है search setting, तो हम search setting को क्लिक कर देंगे। और search setting को क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन है हैंड राइट का। तो हैंड राइट को देखिए यहाँ पे डिजेबल है, इसको जैसे यहाँ पे इनेबल कर देंगे। इनेबल करने के बाद ऊपर की तरफ जाएंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है सेव का, तो हम इसे सेव कर देंगे। सेव करने के बाद यहाँ पे ओके कर देंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा कि क्या आप रोबोट हो, तो यहाँ पे लिख टिक मार टिक लगा देंगे बॉक्स में, खाली बॉक्स है तो हम इसे टिक लगा के I am not robot पे कर देंगे। और इस, इस तरह से आपका भी ओके हो जाएगा और आप भी इस तरह से यहाँ से कुछ भी कुछ भी लिख सकते हैं, जो भी लिखना चाहते हैं यहाँ से आप ऐसे लिख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम गूगल का दूसरा ट्रिक आपको बताते हैं। मैं तो दूसरे सेटिंग के लिए हम यहाँ सबसे पहले हम अपने गूगल को ओपन कर लेते हैं और ओपन करने के बाद यहाँ पे लिख देंगे गूगल डॉट कॉम। तो चलिए हम लिख देते हैं और सबसे ऊपर में वेबसाइट आ गया है गूगल डॉट कॉम। तो चलिए हम इसे क्लिक कर लेते हैं और क्लिक करने के बाद यहाँ पे फिर से सेटिंग का ऑप्शन आएगा, तो हम यहाँ सेटिंग पे क्लिक कर लेते हैं। और सेटिंग पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है search history का, तो आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करते ही देखिए दोस्तों, जैसे आपने आज तक गूगल में जो जो सर्च किया है वो सारा यहाँ पे डिटेल है। इस तरह से आपका कोई भी मोबाइल लेगा तो आपने गूगल में जो जो भी चीज़ सर्च किया है वो सारा चीज़ आपका यहाँ से देख देख सकता है। इस तरह से आपका पोल खुल सकता है। आपने जो जो भी चीज़ यहाँ पे सर्च किया है वो पूरा डिटेल यहाँ पे शो कर रहा है, देख लीजिए। अगर आप चाहते हैं कि आपका डिटेल जो आपने गूगल जो सर्च किया है वो आपका डिटेल ना रहे, तो इसके लिए देखिए यहाँ सबसे ऊपर में एक ऑप्शन आ रहा है डिलीट का। तो यहाँ पे डिलीट पे सर्च करेंगे और आप कितने दिन के लिए, कितने दिन का डिलीट करना चाहते हैं, एक दिन में मतलब आज जो आपने सर्च किया है वो डिलीट करना चाहते हैं, या फिर एक कस्टम में मतलब कि इतने से इतने दिन का, या ऑल टाइम या ऑटो डिलीट चाहते हैं कि ऑटोमेटिक डिलीट हो जाए। तो हम यहाँ डिलीट ऑल टाइम है तो हम डिलीट ऑल टाइम पे क्लिक कर देंगे और हमारा जितना भी हमने आज तक गूगल में सर्च किया है वो यहाँ से सारा डिलीट हो जाएगा। इस तरह से आपके मोबाइल को फिर कोई भी नहीं देख पाएगा कि आपने गूगल में क्या-क्या सर्च किया। तो चलिए हम यहाँ पे डिलीट ऑल कर देते हैं और फिर आपको दिखाते हैं। तो जैसे यहाँ डिलीट ऑल पे क्लिक किए तो यहाँ पे ऑप्शन मांग रहा है कि आपने जो इमेज सर्च किया, जो वीडियो सर्च किया, वो सारे चीज़ डिलीट करना है। तो हमने सारे पे टिक लगा के यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन है तो हमने नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया। और नेक्स्ट पे क्लिक करते ही यहाँ पे देखिए नीचे एक ऑप्शन आ रहा है डिलीट का, तो हम इसे डिलीट कर देंगे। और डिलीट करते ही देखिए हमारा जितना भी यहाँ पे था कंप्लीट हो गया। इस तरह से आपने फिर यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देंगे। ओके पे क्लिक करते ही देखिए हमने जो भी चीज़ सर्च किया था ये नीचे पे नीचे दिखा दिया नो एक्टिविटी। इस तरह से आपने गूगल पे जो भी चीज़ सर्च किया होगा अब वो यहाँ से सारा डिलीट हो गया और कोई भी अब पता नहीं कर पाएगा कि आपने गूगल में क्या-क्या सर्च किया। तो दोस्तों ये छोटी सी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक कर देना, आपका लाइक हमें मोटिवेट करता है। अगर अभी तक भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे ट्रिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।